हे एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से बिहार बोर्ड के number one channel Bihar board study पे। जी दोस्तों, यानी आज के क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं हिस्ट्री के न्यू पैटर्न मॉडल पेपर जो आपके फाइनल एग्जाम के लिए। आपको बता दें इसमें हंड्रेड सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो आपके फाइनल एग्जाम 2022 के लिए लेकर के आए हैं और इसमें सभी रिपीटेड भी क्वेश्चन है और साथ में एनसीईआरटी क्वेश्चन है। तो आपको पता ही होगा कि बिहार बोर्ड में सभी एनसीईआरटी क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, तो इसलिए इस वीडियो को पूरी तरह से आपको लास्ट तक जरूर देखना चाहिए। इससे आपको काफ़ी अनुभव भी हो जाएंगे और आपको ये भी पता हो जाएंगे कि न्यू पैटर्न में जो है कैसा क्वेश्चन रहने वाला है और हमें किस प्रकार का क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोग इस वीडियो को पूरी तरह से लास्ट तक देखिए। इससे पहले आप लोग से मेरा छोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो शुरू करने से पहले कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में अपने दोस्तों में आप लोग एक बार जरूर करके जरूर शेयर करें। आपके लिए हम इतना स्ट्रगल करते हैं तो मेरे लिए आप लोग इतना जरूर कर सकते हैं। तो चलेगा इसको शुरू करते हैं। जैसे कि आपको देख पा रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया, जैसे देख रहे हैं आप लोग, ठीक है। पृथ्वीराज रासो का लेखक कौन था? पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, पृथ्वीराज रासो का लेखक कौन था। इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन आपका यानी ऑप्शन डी चंदबरदाई, यानी ऑप्शन डी इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विजयनगर का महानतम शासक कौन था? विजयनगर का महानतम शासक कौन था? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। दो नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो आपको पता ही होगा कि कृष्णदेव राय जो है महानतम शासक थे, कहाँ के, यानी विजयनगर का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के संप्रभुता निहित है, तो यानी भारतीय संविधान की जो संप्रभुता निहित है तो किसमें है? राष्ट्रपति में है, प्रधानमंत्री में है, न्यायपालिका में है या संविधान में है? तो आपको पता ही होगा भारतीय संविधान के जो संप्रभुता निहित है वो राष्ट्रपति में ही है। ऑप्शन आपका ए जो है एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दीन इलाही किससे संबंधित है? जो दीन इलाही जो धर्म था यह किसने के द्वारा चलाया गया था और ये किससे संबंधित है? तो आपको पता ही होगा कि अकबर के द्वारा चलाया गया था और ये अकबर से ही संबंधित है और ये सब ये धर्म को पंद्रह सौ इक्यासी में अकबर के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सिलसिला क्या है? आप लोग चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, आपको ये क्वेश्चन को लेकर के बहुत बच्चे का यानी कंफ्यूजन हो कंफ्यूजन में रहते हैं कि सिलसिला क्या है। तो देखिए सिलसिला जो है ये क्या है, सूफी व्यवस्था है ये, एक ऑप्शन आपका जो है सी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जो क्रिप्स मिशन भारत कब आया, यानी क्रिप्स मिशन भारत कब आया था, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है, ठीक है। तो क्रिप्स मिशन जो भारत आया था तो इसका आंसर आपको पता ही होगा मार्च 1942 में, ऑप्शन आपका डी एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा आप लोग, ठीक है। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? जो लोथल है वो किस नदी के किनारे स्थित है? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है, ठीक है। चलिए तो देखिए लोथल जो आपका यानी भगवा नदी के किनारे बसा हुआ है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो आपके स्क्रीन पे आ गया है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से मिले थे? ठीक है, स्नानागार के अवशेष जो है कहाँ से मिले थे, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना। हड़प्पा में हो जाएगा, मोहनजोदड़ो में हो जाएगा, कालीबंगान में हो जाएंगे या लोथल में हो जाएंगे। तो देखिए सिंधु घाटी सभ्यता में जो विशाल स्नानघर के जो अवशेष मिले थे वो मोहनजोदड़ो में मिले थे। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके स्क्रीन पे आ गया है, वेदों की संख्या कितनी है। जो वेदों की संख्या जो है वो कितनी है, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। तो देखिए वेदों की जो संख्या है वो चार है, कितना है, चार। ऑप्शन आपका बी जो है राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अर्थवेद, यजुर्वेद, सामवेद, ऋग्वेद, तो ये इन चारों वेदों का आपको नाम याद रखना है, ठीक है। चलिए इंडिका के लेखक कौन है, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है कि इंडिका के लेखक कौन है। तो पहला ऑप्शन कौटिल्य दिया हुआ है, मैगस्थनीज दिया हुआ है, अल्बेरूनी दिया हुआ है, इनमें से कोई नहीं दिया हुआ है। तो आपको पता होगा कि इंडिका के लेखक जो है मैगस्थनीज है, इसका आंसर आपका option B absolutely right answer हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो आपके स्क्रीन पे आ गया है, गुप्त वंश के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। तो गुप्त वंश के किस शासक को जो है भारत का नेपोलियन कहा जाता था, तो इसका आंसर आपका समुद्रगुप्त हो जाएंगे, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो आपके स्क्रीन पे आ गया है, प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत जो है किसने किया था। तो प्राचीन भारत में जो धम्म की शुरुआत जो किया गया था वह अशोक के द्वारा किया गया था, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है। अगर आपको इसका आंसर मालूम भी रहता है ना तो आपको आपका रिवीजन भी साथ में हो रहा है, और आप लोग हमें जरूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपको कितने सारे क्वेश्चन का जो आंसर पहले से मालूम था, ठीक है। चलिए तो मनुस्मृति के जो आ, कितने प्रकार के यानी आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया था इसमें, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद देखिएगा आप लोग महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था, ठीक है, जो महाभारत का युद्ध जो है कितने दिनों तक चला था, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका जो है अठारह दिनों तक, ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो आपके स्क्रीन पे आ गया, महाभारत में गंगापुत्र के नाम से किसे जाना जाता है, ठीक है। तो महाभारत में जो गंगापुत्र के नाम से किसे जाना जाता है, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। इसका आंसर आपका क्या होगा, तो इसका आंसर जो होगा आपका भीष्म यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके स्क्रीन पे आ गया है, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध जो है ये किस धर्म से है। सोलह नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है, बिल्कुल डेफिनेटली आपको पता ही होगा इसका आंसर आपका जो होगा जैन धर्म से हो जाएंगे, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चौथी यानी चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुई थी, ठीक है, चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुई थी, तो इसका आंसर आपका Kanishka option D right answer हो जाएंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दीन ए इलाही संबंधित किससे, तो दीन ए इलाही जो संबंधित है ये किससे, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। बाबर होगा या हुमायूं होगा या अकबर होगा या औरंगजेब होगा। तो आपको पता ही होगा दीन ए इलाही जो आपका यह है अकबर से संबंधित है, ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। ये पंद्रह सौ इक्यासी में धर्म चलाया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था। इसका आंसर आपको पता ही होगा कि अंतिम मुगल शासक के बारे में हम सभी बच्चों को आप लोग को पता ही होगा कि बहादुर शाह जफर है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जजिया किससे लिया जाता था, व्यापारियों से, बुद्धिजीवियों से, उसके बाद देखिएगा सैनिकों से या जिम्मियों से। तो इसका आंसर आपका जो होगा यानी जिम्मियों से लिया जाता था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अल्बेरूनी किसके साथ भारत आया था। अल्बेरूनी जो है किसके साथ भारत आया था, इसके बारे में आपको आंसर पता होना चाहिए। तो देखिए मोहम्मद गजनी के साथ आए थे और इसका आंसर आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो आपके स्क्रीन पे आ गया। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? हम्पी में, बेलूर में, चिदम्बरम में, श्रीरंगम में। तो बताइए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा बाईस नंबर क्वेश्चन का। तो इसका आंसर आपका Hampi, option A right answer हो जाएंगे। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके स्क्रीन पे आ गया है। आयंगर व्यवस्था जो है संबंधित किससे है? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है कि आयंगर व्यवस्था जो है किससे संबंधित है। तो देखिए आयंगर जो है विजयनगर साम्राज्य से स्थित है, ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके स्क्रीन पे आ गया है। गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए थे? ठीक है, गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए थे? तो इन चारों में से आपको राइट आंसर बताना है। महात्मा गांधी भी किए थे, विवेकानंद किए थे, बाल गंगाधर तिलक भी किए थे, या उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर आपको पता ही होगा, इसका आंसर आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए, और आपको कहीं कहीं सिर्फ बाल गंगाधर तिलक भी दिया रहता है, लेकिन वो नहीं, ऑप्शन इसका डी राइट आंसर हो जाएंगे। मनुस्मृति के रचयिता कौन थे? इसका आंसर आपको बताना है ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन का कि मनुस्मृति की जो रचयिता थे वो कौन थे। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी मनु थे मनुस्मृति के रचयिता, ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, महाभारत की रचना किसने की? यानी महाभारत की जो रचना जो किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था? वाल्मीकि, कालिदास, वेदव्यास, तुलसीदास। तो आपको बताओगा महाभारत की रचना जो है ये जो है महाभारत की रचना वेदव्यास के द्वारा किया गया था, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन का। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके स्क्रीन पे आ गया। प्राचीन भारत के महाकाव्य का नाम क्या है? जो प्राचीन भारत के जो महाकाव्य है तो उसका नाम रामायण और Mahabharata, option A right answer हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मनुस्मृति में कितने प्रकार का विवाह का उल्लेख किया गया है? तो आपको बताइए कि मनुस्मृति में आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है और इससे आठों विवाह का आपको नाम बताना कमेंट सेक्शन में जितने सारे मेरे डियर स्टूडेंट हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम उपदेश क्या कहलाता है? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। इसका आंसर क्या होगा? धर्म प्रवर्तक होगा, धर्म चक्र प्रवर्तक होगा, या महा महाभिनिष्क्रमण होगा, या धर्म समागम होगा। तो बताइए इसका आंसर आपका जो होगा क्या होगा? ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट आंसर होगा धर्म चक्र परिवर्तन। ठीक है, ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। त्रिपिटक में कौन सा ग्रंथ आता है? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। थर्टी नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका आंसर आपका उपयुक्त सभी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे। इसमें देखिएगा इनमें से कौन बुद्ध की प्रिय शिष्य थे? जो इनमें से बुद्ध की जो है कौन प्रिय शिष्य थे? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। तो थर्टी वन का आंसर जो होगा आपका यानी Anand, option D right answer हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान और महायान में हुआ था? ठीक है, इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। तो बताइएगा मेरे डियर स्टूडेंट इसका आंसर आपका जो होगा Dharmapala, option D right answer हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बुद्ध के गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है? जो बुद्ध के गृह त्याग की जो घटना जो है ये क्या कहलाती है? धर्मचक्र परिवर्तन कहलाता है, महापरिनिर्वाण निर्वाण कहलाता है, या संबोधित कहलाता है, या महाभिनिष्क्रमण कहलाता है। तो बताइएगा थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर डेफिनेटली आप लोगों का करेक्ट होना चाहिए, जल्दी बताएंगे इसका आंसर आपका क्या होगा। तो इसका आंसर जो होगा महाभिनिष्क्रमण यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए, गौतम बुद्ध ने बुद्ध बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ की थी? यानी गौतम बुद्ध ने जो बौद्ध संघ की स्थापना जो किया था ये कहाँ पे किया था? थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। तो इसका आंसर आपका सारनाथ ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। आईने अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया था? यानी आईने अकबरी के अनुसार जो भूमि को कितने भागों में बांटा गया था, इसका आंसर आपको बताना है। तो ये जो है इसका आंसर आपका होगा यानी आईने अकबरी के अनुसार भूमि को यानी चार भागों में बांटा गया था। पैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है, तो इसका आंसर आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अकबरनामा की रचना जो है किसने की थी? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है थर्टी सिक्स का, ठीक है। तो देखिए अकबरनामा की जो रचना किया गया था वो अबुल फजल के द्वारा किया गया था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। बाबरनामा या तुज़ुक बाबरी के रचनाकार कौन थे? तो थर्टी सेवन का आंसर आपको बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो देखिए बाबरनामा या पूछिए आपको या तुज़ुक बाबरी पूछे सेम ही है, तो इसका आंसर आपको बाबरी होगा क्योंकि वो खुद एक लेखक थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो आपकी स्क्रीन पे आ गया। कुतुब मीनार का निर्माण किसने स्मृति में यानी किस किसने स्मृति में किया गया था? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। तो आपको लोग पता ही होगा कि इसका निर्माण जो है कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया था, इसको पूरा जो किया गया था इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था, लेकिन इसका कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो है इसकी स्मृति में किया गया था, ठीक है। चलिए ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। प्रथा की शुरुआत जो है किसने की थी? इन चारों में ऑप्शन में आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? Thirty number nine nine number question का आंसर आपको बताना है, तो इसका आंसर आपका बाबर ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएंगे। प्रथा की शुरुआत जो है बाबर के द्वारा किया गया था। भूमि सुधार संबंधित जब्ती प्रथा किसके then थे? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो देखिए भूमि संबंधित जितने भी थे तो ये टोडरमल का था, तो ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो अकबर का मकबरा के बारे में आपको बताना ये जो है कहाँ पे स्थित है, तो इसको इसका आंसर तो आपको डेफिनेटली पता ही होगा कि सिकंदराबाद, ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अकबर का जन्म जो है कहाँ पे हुआ था? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है कि अकबर का जन्म जो है कहाँ पे हुआ था, ठीक है। तो इसका अमर कोटा यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। अकबर का जन्म कहाँ पे हुआ था? अमर कोटा में हुआ था, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएंगे। किस मुगल शासक ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था? तो किस मुगल शासक ने जो है सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना। फोर्टी थ्री का आंसर आपका क्या होगा? तो सबको पता है कि अकबर के द्वारा जो है सती प्रथा पर यानी प्रतिबंध लगा दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया था? तो इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है कि फतेहपुर सीकरी को जो राजधानी अकबर के द्वारा किया गया था, ऑप्शन आपका बी जो है राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस मुगल बादशाह ने झरोखा दर्शन की प्रथा की शुरुआत जो है की थी? तो इन चारों में से आपको बताना है कि अकबर के द्वारा जो है झरोखा दर्शन की प्रथा की शुरुआत जो किया गया था वो किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी अकबर के द्वारा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएंगे। किस मुगल बादशाह ने संगीत पर प्रतिबंध लगाया था? तो जो है किस मुगल बादशाह के बारे में बताना है जो संगीत पर प्रतिबंध लगाया था, तो डेफिनेटली इसका आंसर आपको पता ही होगा कि औरंगजेब ने जो है किस पर प्रतिबंध लगाया था, यानी संगीत पर, ठीक है।
चलिए, हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित है? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। डेफिनेटली इसका आंसर आपको बताना चाहिए, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर आपका जो हो जाएगा गुप्त साम्राज्य, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, विजयनगर की यात्रा पर आने वाला पहला विदेशी यात्री कौन था? इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। तो इसका आंसर जो होगा आपका Niccolo Conti, option A right answer हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हम्पी को यूनेस्को द्वारा विश्व पुरातत्व स्थल किस वर्ष यानी घोषित किया था? तो इन चारों में से आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। पचास नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो डेफिनेटली इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। इसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। जितने सारे मेरे डियर स्टूडेंट हैं इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो आई होप आज का क्लास आपको मजा आया होगा। इसमें हम लोग टॉप पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कवर किए हैं, जिसमें आपको हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से आपको पचास का ही आंसर देना है। तो उसी तरह हम लोग यानी सिर्फ आज पचासी क्वेश्चन को कवर किए हैं, ठीक है। आई होप, उम्मीद करता हूँ कि आज का क्लास आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक करके जम करके अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे। मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ तो आप भी मेरे लिए इतना जरूर कर सकते हैं। तो चलेगा यहीं तक क्लास आज के क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।